दोस्तों, आज हम एक बहुत ही यम्मी स्नैक्स रेसिपी लेके आए हैं जो कि छोटे से लेके बड़े तक सभी को खाना बहुत पसंद है। ये एकदम हेल्दी प्रोटीन से भरपूर है, लो कैलोरीज है, जो कि वेट लॉस करने में बहुत ही हेल्प करता है।
तो आज हम दिखाएंगे दो टाइप के रोस्टेड मखाना रेसिपी। मखाना को इंग्लिश में फॉक्स नट या फिर इसको लोटस सीड भी बोला जाता है।
तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो।
तो यहाँ पे मैंने दो बॉल मखाना ले लिया है। एक बॉल से मैं बनाऊंगी सॉल्टेड रोस्टेड मखाना और दूसरी से मैं मसाला सॉल्टेड मखाना बनाने वाली हूँ। तो चलिए first recipe classic salted makhana का रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। अभी मैं ऐड कर लूँगी हाफ टी स्पून desi ghee. साथ में मैंने ऐड किया स्वाद अनुसार rock salt, आप चाहे तो नॉर्मल सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। सॉल्ट और घी को अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं कढ़ाई में। अभी मखाना ऐड करके medium flame में चार से पाँच मिनट तक उसको अच्छे से भून लेंगे, जब तक ना मखाना बहुत ही अच्छे से crispy ना हो जाए। उसके बाद हम चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे मखाना गोल्डन होना स्टार्ट हो गया और हल्का हाथों से प्रेस करेंगे तो वो टूट जाएगा, मतलब हमारा मखाना बिल्कुल रेडी है। तो दोस्तों, ये जो Classic Salted Makhana है, है ये हम छोटे या बड़े किसी को भी दे सकते हैं। स्पेशली बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छा रहता है क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ मसाला भी नहीं होता है। तो अभी प्रिपेयर कर लेते हैं रोस्टेड मसाला मखाना। यहाँ पे मैं ऐड कर लूँगी वन टीस्पून जैसा घी, थोड़ा सा ज़्यादा मैं घी यहाँ पे ऐड करूँगी। स्वाद अनुसार rock salt ऐड करूँगी, जैसे कि मैंने पहले बता दिया, आप चाहे तो नॉर्मल सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं ऐड कर लूँगी one third teaspoon black pepper powder. इससे क्या होगा, एक स्पाइसीनेस आएगा मखाना में। One fourth teaspoon Kashmiri red chilli powder. साथ में ऐड कर लूँगी one third teaspoon chaat masala, जो कि बहुत ही चटपटा फ्लेवर ऐड करेगा। तो सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं ऐड कर लूँगी मखाना। अभी सारे मखाना को अच्छे से मसाला के साथ कोट कर लेना है। उसके बाद चार से पाँच मिनट तक medium flame में अच्छे से भून लेना है, जब तक ना ये crispy हो जाए। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मखाना का जो कलर है वो चेंज हो गया और कितना आसानी से ये टूट रहा है, मतलब हमारा मखाना जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया। दोस्तों, मसाला मखाना हेल्दी तो है ही, तो एट the same time वो बहुत ही टेस्टी भी बनता है। तो आप घर में ज़रूर ये ट्राई कीजिए। तो दोस्तों, मखाना तो बहुत सारे टाइप के बनते हैं, पर हमने यहाँ पे दो टाइप का मखाना बना के आपको दिखाया है। तो अच्छा लगता है तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए।
तो ये रोस्टेड मखाना रेसिपी आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कीजिए and don't forget to subscribe our channel. Thank you.